हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग? उम्मीद है कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एसिड बेस एंड सॉल्ट के एक्सरसाइज के क्वेश्चन वन से लेकर फिफ्थ के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इससे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, यानी कि सारे के सारे टेक्स्ट क्वेश्चंस का सॉल्यूशन आपने नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का भी सॉल्यूशन आप देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में। एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। फिलहाल आते हैं क्वेश्चन नंबर वन पे। क्या है question number one? A solution turn red litmus blue, its pH is likely to be। यानी कि एक सॉल्यूशन है जो रेड लिटमस पेपर को कन्वर्ट करता है किसमें? ब्लू में। तो रेड को ब्लू किसमें कन्वर्ट, रेड को ब्लू में कौन सा कन्वर्ट करता है सॉल्यूशन? तो हम लोग सिंपल फॉर्म में जाते हैं कि ये बेसिक सॉल्यूशन का काम है जो रेड लिटमस पेपर को ब्लू में कन्वर्ट करता है। यानी कि जो हमारे पास सॉल्यूशन है इससे हमें पता चल गया बेस है, और बेस का पीएच क्या होता है? बेस का पीएच सात से ज्यादा होता है। तो आओ ढूंढते हैं। ए वाला जो ऑप्शन दिख रहा है ये एसिड है, सात से कम एसिड है, सात से कम एसिड है, है कौन सा? ऑप्शन नंबर डी, क्योंकि सात से ज्यादा है और पीएच अगर सात से ज्यादा हो तो वो बेसिक कैटेगरी में आता है। यहां पर आपको एक चीज और याद रखना है कि अगर कोई ब्लू लिटमस पेपर को रेड में कन्वर्ट कर रहा है, इसका मतलब वो कौन सा है? दैट इज वो हमारा एसिड का एग्जाम्पल देखने को मिलेगा। ठीक है, सेकेंड क्वेश्चन पे आते हैं। A solution react with crushed egg shells. Crushed egg shells है ना, उसके साथ ये रिएक्शन करता है। क्रस्ट एग सेल्स का फॉर्मूला क्या होता है? सी ए सी ओ थ्री। क्या होता है फॉर्मूला? लिख दूं क्या मैं यहाँ पे? क्रस्ट एग सेल्स का फॉर्मूला होता है सी ए सी ओ थ्री। ये ना एक बार पूछा गया था केबीसी में, है ना, कि जो एग होता है उसका ऊपर वाला व्हाइट जो कवरिंग होता है वो किसका बना होता है? तो सिंपल फॉर्म में होता है कैल्शियम कार्बोनेट का, बट ठीक है। To give a gas that turns lime water milky. जब भी आपको ये वर्ड देखने को मिले कि टर्न्स लाइम वाटर मिल्की, इसका मतलब समझ जाओ कि वो गैस कार्बन डाइऑक्साइड है। कौन सा गैस है? दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड, वो हमें गैस देखने को मिल रहा है। द सॉल्यूशन कंटेन, तो सॉल्यूशन जो है वो क्या कंटेन करके रखेगा, इसके बारे में सिंपली हमसे पूछा गया है। थोड़ा सा यहां पर स्पेस बनाते हैं ताकि हम लोग, एक सेकेंड, एक सेकेंड, के सी एल, ताकि हम लोग यहां पर क्या कर सके, रिएक्शन जो है उसे आराम से लिख सके। आ जाओ रिएक्शन लिखते हैं हम लोग। क्या है? सी ए सी ओ थ्री है ना, सी ए सी ओ थ्री ये है क्रस्ट एग सेल्स। इसका किसी के साथ रिएक्शन कराया जाता है और किसके साथ रिएक्शन कराया जाता है यही हमसे पूछा हुआ है। हमें इधर प्रोडक्ट में मिलता है क्या? हमें प्रोडक्ट में मिलता है कार्बन डाइऑक्साइड। क्यों? क्योंकि हमें लिखा हुआ है कि it turns lime water milky, और लाइम वाटर को मिल्की कौन कन्वर्ट करता है? दैट इज कार्बन डाइऑक्साइड। ठीक है, तो सॉल्यूशन जो है क्या कंटेन करके रखेगा। याद करो कि जब भी मेटल कार्बोनेट किसी एसिड के साथ रिएक्शन करता है, जब भी मेटल कार्बोनेट किसी एसिड के साथ रिएक्शन करता है तो वो फॉर्मेशन करता है सॉल्ट का। जैसे अगर हम लोग यहाँ पर रिएक्शन लिखे कि एसिड हमारा HCl है तो सॉल्ट बन जाएगा CaCl2, कार्बन डाइऑक्साइड और उसके साथ साथ वाटर जो है वो हमारा रिलीज्ड हो जाता है। तो यानी कि जो एसिड है, है ना, वो एसिड क्या होगा एक्चुअल में, ये होगा हमारा HCl, यानी कि option number B is the right answer of this question. ठीक है, आई होप कि ये पार्ट आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। फर्दर मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर। क्वेश्चन नंबर थर्ड देखोगे क्या है, ये भी बहुत अच्छा क्वेश्चन है, तो एकदम आराम से आपको बनाना है। ठीक है, आ जाओ क्वेश्चन नंबर थर्ड देखो क्या है। थर्ड क्वेश्चन में दिया है 10 ml of a solution of NaOH is found to be completely neutralized 8 ml of given solution of HCl। यानी कि यहाँ पर अगर मैं आपको बोलूं कि हमारे पास टोटल कितना है, 10 ml जो है वो NaOH है ना, 10 ml NaOH जो है वो neutralise कर रहा है कितना, 8 ml, 8 ml किसको, HCl को, है ना, ये neutralise कर रहा है। neutralise करने का सिंपल फॉर्म में क्या होगा कि अगर आपने 10 ml NaOH लिया ना, तो वो क्या करेगा कि अगर उसमें 8 ml आप HCl मिला रहे हो तो कंप्लीटली neutralise हो रहा है, यानी कि सॉल्ट और वाटर का फॉर्मेशन कर रहा है। ठीक है, तो हमसे क्या पूछा हुआ है कि if we take 20 ml of the same solution of NaOH, यानी कि अगर इस बार हम लोगों ने NaOH 20 ml ले लिया तो the amount of HCl solution, the same solution as before, required to neutralize it. अच्छा, तो 20 ml NaOH को कितना neutralise करेगा इसके बारे में हमसे पूछा हुआ है। 10 ml NaOH को neutralise कितना कर रहा है, 8 ml HCl। तो अगर यहाँ से हम लोग बोले कि एक ml NaOH, एक ml NaOH कितने को neutralise करेगा, तो आप सिंपल फॉर्म में बोल दोगे eight by ten, eight by ten M L H C L, इसको ये सिंपल फॉर्म में neutralise करेगा। एट एम एल, एक M L N O H जो है eight by ten M L H C L को neutralise करेगा। हमारे पास टोटल है कितना, हमारे पास है total twenty M L N A O H, कितना है, that is twenty M L N A O H. तो twenty M L N A O H कितना वो करेगा, तो एट बाई टेन, ये एक का था इंटू ट्वेंटी, इतना एम एल एच सी एल, इतना एम एल एच सी एल, इससे ये कैंसिल हो जाएगा टू टाइम्स में, और एट टू जा कितना होता है, यानी कि twenty M L N A O H को neutralise करने के लिए हमें कितना चाहिए, that is sixteen M L H C L का रिक्वायरमेंट है, यानी कि कौन सा option number D is the right answer of this question.
आई होप कि ये क्वेश्चन भी आपको आराम से समझ में आया होगा। एकदम सिंपल सा, 10 एम एल जो है 8 एम एल को neutralise करता है, तो एक M L eight by ten M L H C L को neutralise करेगा, तो उस टाइप से 20 एम एल मल्टीप्लाई कर देंगे और सिंपल फॉर्म में हमारे पास वैल्यू जो है वो कैलकुलेट होकर आ जाएगा। ठीक है, आगे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे क्या है? क्वेश्चन नंबर फोर्थ दिया है, which on which one of the following type of medicine is used for treating indigestion, है ना। Indigestion को ट्रीटमेंट के लिए आप किस टाइप का यूज करते हो? Indigestion मतलब जैसे कभी आपने खाना बहुत खा लिया है ना, तो उसके इसमें पेट बहुत दर्द होता है, तो उसको हम लोग, अ, ठीक करने के लिए यूज करते हैं किसका? Antacid, Antacid है ना। Antiseptic है, एना-, Analgesic है, Antibiotic है, तो ये सारे के सारे टॉपिक्स ही हमारे सिलेबस में नहीं था, मतलब हमारे चैप्टर में ही ये टॉपिक नहीं था। हमारे टॉपिक में तो बस एक ही, अ, था, that is Antacid, है ना। चलो आ जाओ क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ क्या है? That is, uh, write word equation, अच्छा ठीक है, and then balance equation for the reaction taking place when. अच्छा, हमें सबसे पहले क्या करना है, इसका इक्वेशन फॉर्म में लिखना है, उसके बाद उसको बैलेंस भी करना है। क्या है? Dilute sulphuric acid, जैसे हमारे पास sulphuric acid का फॉर्मूला क्या होता है, एच टू एस ओ फोर, ठीक है, ये डाइल्यूट फॉर्म में है। रिएक्ट विथ जिंक ग्रेनुअल्स, है ना, जिंक के साथ ये रिएक्शन करता है, जिंक ग्रेनुअल्स के साथ रिएक्शन करेगा, डिस्प्लेसमेंट रिएक्शन होगा और फॉर्मेशन करेगा सॉल्ट का, और उसके साथ साथ एच टू गैस रिलीज करेगा, और ये तो ऑलरेडी बैलेंस्ड भी हमें नजर आ रहा है। ठीक है, अच्छा क्वेश्चन नंबर बी पे आता है, dilute hydrochloric acid यानी कि है HCl, इसका रिएक्शन आप करा रहे हो किसके साथ? Magnesium ribbon के साथ, यानी कि Mg के साथ। तो Mg के साथ रिएक्शन करोगे, अगेन सॉल्ट का फॉर्मेशन करेगा MgCl2, और उसके साथ साथ H2 गैस जो है वो रिलीज होगा। बैलेंस करने के लिए आप यहाँ पर सिंपल फॉर्म में 2 लगा दो, हो गया ये भी बैलेंस्ड हमारा। सी पार्ट में आते हैं, dilute sulphuric acid, ओ भाई कितना एसिड एसिड करोगे, है ना, dilute sulphuric acid, ये थोड़ा इस अच्छे से बनाते हैं, हाँ ये sulphuric acid है, रिएक्ट विथ aluminium powder यानी कि Al, तो ये फॉर्मेशन करेगा किसका, सॉल्ट का फॉर्मेशन करेगा A L two S O four whole thrice plus H two plus H two, ठीक है, इसका ये हमें फॉर्मेशन करता हुआ नजर आएगा। हाइड्रोजन को बैलेंस करें तो हाइड्रोजन तो टू टू दिख रहा है, सल्फेट इधर कितना है, सल्फेट इधर थ्री है, तो इधर भी हम लोग थ्री कर देते हैं, इससे बैलेंस्ड हो गया ये हमारा, बट हाइड्रोजन सिक्स हो गया तो यहाँ पर भी थ्री कर देते हैं, ये भी सिक्स हो गया। एल्यूमिनियम टू है तो यहाँ पर भी हमने टू लगा दिया, ये इक्वेशन भी हमारा क्या हो गया, ऑलरेडी बैलेंस्ड हो गया। ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है इसमें, आगे चलते हैं, लास्ट क्वेश्चन बचा हुआ है, आ जाओ उसको भी फटाफट से करते हैं। क्या है, dilute hydrochloric acid, फिर से आ गया भाई hydrochloric acid, ठीक है, चलो hydrochloric acid है, रिएक्ट विथ iron फिलिंग, है ना, इसका रिएक्शन किसके साथ किया जाता है, iron फिलिंग यानी कि आयरन के साथ। तो यहाँ पर फॉर्मेशन करेगा किसका, F E C L two और उसके साथ साथ एच टू, उसके साथ साथ क्या एच टू। अब आप बोलोगे सर आयरन तो सेकेंड स्टेट और उसके साथ साथ थर्ड स्टेट दोनों में रहता है, यहाँ तो मेंशन ही नहीं है कि आयरन सेकेंड स्टेट में है या थर्ड स्टेट में है, फिर आपने F E C L two कैसे बना दिया। देखो अगर आपके क्वेश्चंस में गिवन नहीं है उसका स्टेट तो उसके स्टेट को हम लोग दो लेते हैं, अदरवाइज अगर कोई चाहे कि F E C L three और या फिर F E C L three लिख दे और उसके बाद बैलेंस करे तो भी वो बैलेंस कर सकता है। अगर इसको चाहे तो दो इक्वेशन बना दो जिसमें एक में बन जाए F E C L two और दूसरे में बने F E C L three. अगर आप दोनों को बैलेंस करना चाहते हो आप दोनों को कर दो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। जैसे सीबीएसई ने कुछ दिनों पहले यानी कि प्रीवियस ईयर में जो सैंपल पेपर रिलीज किया था उसमें उसने F E C L two slash F E C L three दोनों करके दिखाया था, उसमें बैलेंसिंग का नहीं था, तो उसने क्या किया था, लेकिन स्लैश करके दोनों दिखाया था और फिर लिखा था प्लस एच टू। तो आप भी ऐसे कर सकते हो कि स्लैश में लिख सकते हो अगर बैलेंसिंग नहीं है, और अगर बैलेंस करने आता है तो दो अलग-अलग स्टेप में कर लो, है ना। तो इस टाइप से आप एकदम सिंपल फॉर्म में इसका सॉल्यूशन जो है वो फिलहाल आप कर सकते हो। अगर हम लोग केवल इसको कंसिडर करें, है ना, अगर हम लोग एक सेकेंड इसको हम लोग केवल कंसिडर करें, ठीक है, केवल टू को अगर हम लोग कंसीडर करें तो उस बेसिस पे अगर हम लोग को पूछा जाए कि इसका बैलेंसिंग करके दिखाओ तो सिंपल है, इसका बैलेंसिंग तो सिंपल है ना, दो हाइड्रोजन दो क्लोरीन, यहाँ पर हम लोग सिंपल फॉर्म में क्या कर देंगे, टू लगा देंगे और ये इक्वेशन भी हमारा क्या हो गया, ऑलरेडी बैलेंस्ड हो चुका है। आई होप कि सारा का सारा पार्ट आपको बहुत अच्छे तरीके से समझ में आया होगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स से अब सॉल्यूशन हम लोग देखेंगे नेक्स्ट वीडियो में, जिसका लिंक मिल जाएगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।